हम बात कर रहे हैं RVNL की। आज के दिन की बात करें तो RVNL में हमको एक परसेंट के ऊपर की गिरावट देखने के लिए मिली है। market में भी हमको गिरावट देखने के लिए मिली थी और इस गिरावट के साथ ही स्टॉक ने हमको क्लोजिंग दिखाई है टू थर्टी सेवन पॉइंट तीन पैसे पर। स्टॉक ने हमको लगातार गिरावट दिखाई है। 275 के लेवल से जब रिजेक्शन लिया है, हमको लो और लो पैटर्न यहाँ देखने के लिए मिल रहा है, लगातार गिरावट देखने के लिए मिल रही है RVNL में। और इस गिरावट के साथ जो एक तगड़ा सपोर्ट जिसको हमने डिस्कस किया था 240 के लेवल को, उसको भी नीचे की ओर ब्रेक डाउन कर चुका है। अब 240 का जो लेवल है एक इमीडिएट रेजिस्टेंस का काम करेगा। यहाँ तक का जंप हमको आने वाले दिन में देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन जंप पर हमको थोड़ा सा इंतज़ार करना है। अगर जंप के साथ जिस तरह यहाँ हुआ है, जंप के साथ स्टॉक रिजेक्शन ले गया और अपने लो को ब्रेक डाउन कर गया तो हमको गिरावट देखने के लिए मिली। उसी तरह जंप के साथ अगर रिजेक्शन ले जाता है और इस लो को ब्रेक डाउन कर जाता है तो इमीडिएट सपोर्ट बनने वाला है 234 का लेवल। नेक्स्ट सपोर्ट बनेगा ये जो लेवल है जहाँ से स्टॉक ने रिकवरी दिखाई थी 224 का लेवल, 230, 224 का लेवल। और अगर इसको भी ब्रेक डाउन कर गया तो 220 एक आखिरी सपोर्ट रहेगा। अगर 220 के लेवल को RVNL ब्रेक डाउन कर जाता है तो बड़ी गिरावट देखने के लिए मिल सकती है, फिर और बड़ी गिरावट RVNL दिखा सकता है। लेकिन जिस तरह से चार्ट पैटर्न दिखा रहा है लो और लो, उस अकॉर्डिंग हमको यहाँ रिजेक्शन लेकर गिरावट देखने के लिए मिल सकती है। 220 तक का भी फॉल RVNL हमको दिखा सकता है। अगर स्टॉक इसी लेवल से बाउंस बैक होता है तो हमको इंतज़ार करना है। इससे पहले भी हमने वीडियो में डिस्कस किया था, ये जो आए है जहाँ से स्टॉक ने रिजेक्शन लेने के बाद हमको बड़ी सेलिंग देखने के लिए मिली थी 254 का लेवल, इसको ब्रेकआउट कर करके ऊपर सस्टेन होना इम्पोर्टेंट रहेगा। ब्रेकआउट से काम नहीं चलेगा क्योंकि ब्रेकआउट करके अगेन गिरावट देखने के लिए मिलती है। इसीलिए हम डिस्कस करते हैं कि ब्रेकआउट करके एक दो दिन ऊपर सस्टेन होना, अगर ऊपर सस्टेन हो जाता है इसके तो RVNL का खेल पलटते नज़र आ सकता है। फिलहाल स्टॉक है गिरावट में तो थोड़ा सा इंतज़ार करना ही ठीक रहेगा।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो है एजुकेशन पर्पज़ के लिए, कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।